Hello guys, welcome to my channel. आज हम बनाएंगे बटर गार्लिक नान। इसे हम बिना तंदूर और बिना ओवन के तवे पर बनाएंगे और मैदे के साथ हम इसमें आटे का भी यूज़ करेंगे। नान बड़ी ही आसानी से घर पर भी बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो चलिए बनाते हैं। नान बनाने के लिए यहाँ लिया है दो कप मैदा। अब इसमें डालेंगे एक कप गेहूं का आटा। हम मैदा और आटा दोनों से ही नान बनाएंगे। डालेंगे दो चम्मच ऑयल। यहाँ हमने वेजिटेबल ऑयल का यूज़ किया है। डालेंगे दो चम्मच शुगर, थोड़ा सा नमक, एक चम्मच baking powder, one fourth teaspoon baking soda, आधा कप दही। दही रूम टेम्परेचर पर ठंडी होनी चाहिए। One fourth cup milk, milk भी रूम टेम्परेचर पर ठंडा होना चाहिए। अब इन सबको हाथ से ही पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे सभी चीज़ें इसमें अच्छे से मिल जाएं। और अब यहाँ डालेंगे थोड़ा-थोड़ा पानी और इसका एक डो बना लेंगे। आप इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ही पानी डालें, एकदम से ना डालें, नहीं तो ये ज़्यादा पतला हो जाएगा। हमें इसका एक स्मूथ सा डो बनाना है। हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसका डो बनाते जाएंगे। ये देखिए, इसका आटा हमने लगा लिया है, लेकिन अभी हम इसे स्ट्रेच करेंगे। इसे आप किचन काउंटर टॉप पर भी अच्छे से स्ट्रेच कर सकते हो। ये देखिए, इसे बिल्कुल स्ट्रेच करते हुए 10 मिनट के लिए गूँथ लेंगे। इसे हमने अच्छे से स्ट्रेच कर लिया है। अब लगाएंगे ऑयल। ऑयल पूरे आटे पर इसे अच्छे से लगा देंगे। अच्छे से पूरे आटे पर इसे फैला दें और अब इसे ढक कर दो घंटे के लिए छोड़ देंगे। दो घंटे के बाद ये देखिए, आटा हमारा बिल्कुल नान बनाने के लिए अच्छे से सेट हो चुका है। आटे को अच्छे से दो घंटे रेस्ट देने से क्या होता है, जब भी हम मैदा की रोटियां बनाते हैं तो वो खिंचती हैं, हम उसे बेलते हैं और वो सिकुड़ जाती है, रिट्रैक्ट हो जाती हैं। तो उसके लिए हमें इसे अच्छे से दो घंटे रेस्ट कराना है, उससे आटा बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसे हल्का सा गूँथ लेंगे और इसकी इस तरह से लोइयाँ बना लेंगे। अब इस लोई पर हल्का सा सूखा आटा लगाते हुए इसे हम लंबा लंबा बेल लेंगे।
ये देखिए आटा हमारा कितने अच्छे से सेट हुआ है। हम इसे बेल रहे हैं तो ये अच्छे से बेल रहा है, सिकुड़ नहीं रहा है वापस से। ये देखिए इसका हमने, इसको हमने बेल लिया है। और अब इसके ऊपर लगाएंगे पानी। और यहाँ पर लहसुन को बिल्कुल बारीक बारीक चॉप कर लिया है। अब इस लहसुन को इस पे अच्छे से फैला देंगे। और यहाँ पर लगाएंगे बारीक कटा हरा धनिया। और अब इसे पलट देंगे और हल्का सा फिर से बेल लेंगे ताकि लहसुन और धनिया इस पर अच्छे से सेट हो जाएं। और फिर लगाएंगे ऊपर से पानी। तवा भी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब पानी वाली साइड से हम इसे तवे पर डाल देंगे जिससे ये तवे पर अच्छे से चिपक जाए। और अब ये देखिए फ्लेम को हमने हाई रखना है। और ये देखिए इस पे बबल्स आ रहे हैं। ये अब, अब हम इसे पलट कर सेक लेंगे। इसे हम इस तरह पलट कर अच्छे से हर साइड से बिल्कुल अच्छे से सेक लेंगे। यहाँ पर आप ऐसे तवे का यूज़ करें जिस पर हैंडल हो, जिससे आप आसानी से पकड़कर तवे को पलट कर आप इसे आसानी से सेक सकते हो। ये देखिए नान को हमने अच्छे से सेक लिया है, कितना अच्छा कलर आया है। और ये देखिए बैक साइड से भी कितना अच्छा सिक कर तैयार हुआ है, ये देखिए। और अब इस तरह सभी नान बनाकर तैयार कर लेंगे। यहाँ पर बटर गार्लिक नान बनकर तैयार है।
आप इसे थोड़ा सा मेजरमेंट के साथ और अच्छे से रेस्ट दे के आटे को बनाएंगे तो ये बिल्कुल परफेक्ट बनते हैं।
तंदूर और बिना ओवन के तवे पर ही आप बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल नान बना सकते हो। ये बनाने में बड़ा ही इजी है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। बाय।